Hi guys, welcome और welcome back to the channel. I hope you all are doing great. Guys, अगर आप भी अपने बालों को कलर करने के लिए हिना का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि मेहंदी का इस्तेमाल करते हैं, और आपको मेहंदी से रिज़ल्ट जो है वो अच्छा नहीं मिलता है, एक बार में अगर आप अच्छा रिज़ल्ट चाहते हैं मेहंदी से, तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कि किस तरह से मेहंदी से हमें अच्छा रिज़ल्ट मिले, मेहंदी का कलर जो है वो एक बार में अच्छा आए, डार्क आए। आ, काले बालों पे मेहंदी का जो कलर है इतना पता नहीं चलता है, लेकिन अगर आपके grey hair है और थोड़े बहुत grey hair है तो वो भी छुप जाते हैं, लेकिन आपके grey hair ज़्यादा है, यानी कि सफ़ेद बाल बहुत ज़्यादा है, तो उस पर मेहंदी का कलर जो है वो बिल्कुल अच्छा नहीं दिखता है, वो बिल्कुल ऑरेंज दिखता है। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि मेहंदी का कलर जो है वो कैसे अच्छा आए, एक बार में आपको आपका जो कलर है मेहंदी का वो डार्क मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और देखते हैं किस तरह से हमें अपने हिना को प्रिपेयर करना है ताकि कलर अच्छा मिल सके। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में। वीडियो आगे अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल का बटन ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि आपको आने वाली जितनी भी वीडियो है इनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने हिना को प्रिपेयर करना। इसके लिए सबसे पहले हम लेने वाले हैं चुकंदर, यानी कि बीट रूट। और यहाँ पे आपको हार्डली एक से दो बड़े चम्मच बीट रूट की ज़रूरत होगी, तो आधा चुकंदर भी अगर आप लेते हैं तो सफिशेंट रहेगा। तो आप इसे इस तरह से अच्छे से छील लीजिएगा, छीलने के बाद धो लीजिएगा क्योंकि इसमें मिट्टी बहुत होती है, तो अच्छे से साफ़ कर लीजिएगा। उसके बाद आप इसे छोटे छोटे पीसों में कट कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं इसे हल्का सा ग्रेट कर रही हूँ, यानी कि कद्दूकस कर रही हूँ। आप जिसमें कंफर्टेबल हो आप वो कर सकते हैं। चुकंदर जो है बालों को नेचुरली बहुत अच्छे से कलर कर देता है। इसमें जो इसका नेचुरल कलर होता है ये बालों पे काफ़ी अच्छे से चढ़ जाता है और ज़्यादा दिन तक भी रहता है। तो चुकंदर जो है बालों का कलर करने के लिए बहुत अच्छा है, बेस्ट है। और अभी के समय में फ्रेश आपको चुकंदर मिल रहा है, यानी कि बीट रूट जो है वो फ्रेश मिल रहा है। तो इसका पूरा फ़ायदा उठाइए ताकि आपके बालों में जो मेहंदी का कलर है वो ऑरेंज ना आके डार्क आए। जब भी आप चुकंदर डालेंगे, यानी कि बीटरूट डालेंगे फ्रेश वाला, आप देखेंगे उसका जो मेहंदी का कलर है वो बहुत सुंदर आता है। और जब आप पाउडर का यूज़ करते हैं, जो मार्केट में मिलता है पाउडर, बीटरूट का पाउडर मिलता है, उससे कलर इतना अच्छा नहीं आता है जितना कि फ्रेश वाले जो चुकंदर से कलर आता है। तो यहाँ पे इस तरह से मैंने इसे ग्रेट करके रख लिया है। अब हमें लेना है लोहे का बर्तन, क्योंकि हम इसे लोहे की कढ़ाई में ही बनाएंगे ताकि कलर जो है वो और ज़्यादा डार्क आए, इसलिए लोहे का बर्तन ही यूज़ कीजिएगा। आपके पास जो भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच जितना ही लिया है और ज़रूरत नहीं होगी, इतने में ही आपका कलर जो है वो बहुत अच्छा आ जाएगा। अगर आपके बाल बहुत लंबे हैं तो आप तीन से चार चम्मच ले लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच डाल दिया है बीट रूट। तो इसके बाद हम यहाँ पे ऐड करने वाले हैं कॉफ़ी। कॉफ़ी अगेन हमारे बालों को नेचुरली कलर करने के लिए काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बेस्ट माना गया है। फिर नेक्स्ट हम यहाँ पे ऐड करने वाले हैं चाय पत्ती। तो एक चम्मच हमने कॉफ़ी लिया है और एक चम्मच हमने चाय पत्ती लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं लौंग यानी कि क्लोव, और ये जो है ये आपके हिना का कलर को काफ़ी अच्छा कर देता है, काफ़ी एनहेंस कर देता है। और क्लोव से फ़ायदा ये भी है कि जो क्लोव होता है यानी कि लौंग जो होता है इसकी तासीर थोड़ी सी गर्म होती है, तो ठंड में जब आप मेहंदी लगाते हैं तो मेहंदी बहुत ठंडी होती है, तो थोड़ा सा अगर आप उसमें लौंग डालते हैं तो ये उसको न्यूट्रलाइज़ करने में हेल्प करता है, बहुत ठंडी नहीं रहने देता है। इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा हम लौंग ऐड कर देंगे, तो आप पाँच से छः ऐड कर सकते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक ग्लास जितना पानी डाल दिया है। अगर आपके बालों की लेंथ ज़्यादा है तो आप दो ग्लास डालिएगा और फिर इसे पकाना है। इसे धीरे धीरे आप पकने दीजिएगा जब तक कि पानी आधा ना हो जाए, और इसे बहुत तेज़ आंच में ना पका के धीरे धीरे कम आंच में ही पकाइएगा। जो फ्लेम है वो तेज़ मत कीजिएगा। और आप देख सकते हैं कलर जो है वो काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे और भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि हिबिस्कस फ्लावर का जो पाउडर मिलता है आप वो ऐड कर सकते हैं, और आप आंवला चाहें तो उसे भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, बट वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे ऐड नहीं की है। वो आप पे डिपेंड करता है कि आप और क्या क्या चीज़ यहाँ पे ऐड करने वाले हैं या कर करेंगे। लेकिन इन सारी चीज़ों से भी कलर जो है वो बहुत अच्छा आता है। आगे मैं आपको दिखाऊंगी इसे यूज़ कैसे करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पानी आधा रह गया है, तो अब इसे मैंने बंद कर दिया है। जब ये हल्का गर्म हो, ल्यूक वार्म हो, तो इसे हम दूसरे बर्तन में छान लेंगे। अगर इसमें छोड़ देंगे तो पानी जो है वो बीटरूट वगैरह पूरा अब्जॉर्ब कर लेगा, इसीलिए यहाँ पे पहले हम इसे दूसरे बर्तन में छान लेंगे। छानने के बाद हम करेंगे ये अगेन इस पानी को इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे, क्योंकि जब भी ये लोहे कढ़ाई में रहेगा, जितनी देर रहेगा कलर उतना ज़्यादा डार्क आएगा, अच्छा आएगा, और इसके साथ ही आयरन भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सारा पानी जो है निकाल लिया है, जो हमारा कॉन्कॉक्शन तैयार हुआ था उसे मैंने निकाल लिया है। अब यहाँ पे आपको ले लेना है हिना यानी कि मेहंदी, जो भी आप मेहंदी लगाना प्रेफर करते हैं आप वो लीजिएगा। यहाँ पे मैं हिमालय का हिना ले रही हूँ। अच्छा, ये जो हिमालय का हिना है ये लोहे की कढ़ाई में जब आप मिक्स करते हैं तो इसका कलर इतना अच्छा नहीं आता है, बट क्योंकि ये जो हमने कॉन्कॉक्शन तैयार किया हुआ था इसे हम इसमें डाल रहे हैं, इस वजह से कलर जो है अच्छा आया था। अदरवाइज़ अगर आप सिर्फ इसे सिंपल सा मिला के अगर लोहे कढ़ाई में रखते हैं और लगाते हैं तो इसका कलर अच्छा नहीं आता है कभी भी। मैंने लगाया है पहले भी। तो यहाँ पे मैंने ये मेहंदी ले लिया है।
और जो हमने कॉन्कॉक्शन बनाया हुआ था वो हम इसमें डाल देंगे। डाल के धीरे धीरे अच्छे से मिक्स कीजिएगा, कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर लम्स रहेगा और आप लगाएंगे तो उस जगह पे कलर जो है वो अच्छा नहीं आता है। तो धीरे धीरे इसे मिक्स कर लेंगे और इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। अगेन यहाँ पे मैं अपने बालों अपने बालों के हिसाब से लगा रही हूँ, रूट टचअप जो करती हूँ मैं उसके हिसाब से मैं बना रही हूँ, लगा रही हूँ। आप जो है अपने पूरे बालों पे लगाइएगा और अगर आपके बालों की लेंथ ज़्यादा है तो आप ज़्यादा बनाइएगा। तो इस तरह से आपको इसे बनाना है। और लगाने का तरीका मैंने बहुत बार शेयर किया है आप लोगों के साथ कि किस तरह से लगाया जाता है मेहंदी, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बता दे रही हूँ कि इसे आप चाहें तो चार से पाँच घंटे तक भी छोड़ सकते हैं इसी कढ़ाई में, तब भी कलर जो है काफ़ी अच्छा आएगा। लेकिन अगर आप रात भर छोड़ते हैं, ओवरनाइट छोड़ते हैं, तो आपको बहुत डार्क कलर मिलता है, जो बरगंडी कलर होता है, डार्क मरून कलर होता है, वैसा कलर आपको मिलता है, बहुत सुंदर कलर लगता है। और अगर आप चाहते हैं कि इसमें आपको ब्राउन कलर मिले तो आप इसमें कॉफ़ी जो है, कॉफ़ी हमने जो एक चम्मच डाला था, आप इसके तीन से तीन से चार चम्मच यहाँ पे कॉफ़ी को ऐड कीजिएगा, तो इससे आपको कलर जो है थोड़ा सा ब्राउन में मिलेगा। तो अगर आपको ब्राउन करना हो तो कॉफ़ी ज़्यादा ऐड कर दीजिएगा, और अगर आपको थोड़ा सा रेड, थोड़ा सा बरगंडी ये कलर पसंद है तो आप यहाँ पे इसी तरह से बना के ऐसे लगाइएगा। तो इसे इस तरह से छोड़ देना है, छोड़ के दूसरे दिन सुबह आपको लगाना है। तो मैं तीन से चार घंटे के बाद भी रिज़ल्ट दिखाऊंगी, दूसरे दूसरे दिन सुबह का भी जो रिज़ल्ट होगा वो भी दिखाऊंगी कैसा दिख रहा है ये। जब आप बालों पे इसे लगाएंगे तो बालों को मेक श्योर कीजिएगा कि बाल आपके साफ़ हो, गंदे ना हो, अच्छे से बाल आपके धुले हो, उसके बाद आप इसे लगाइएगा। और उसके बाद सिर्फ नॉर्मल वाटर से वॉश कीजिएगा। फिर आ, उस दिन आप अच्छे से तेल लगाइएगा। तेल लगाने के बाद फिर दूसरे दिन आप शैम्पू कर सकते हैं। तो तीन से चार घंटे के बाद हमारा जो मिक्सचर है वो कुछ इस तरह से दिखता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये तीन से चार घंटे के बाद जो इसका कलर है कुछ इस तरह से हो चुका है। और जब मैं आपको इसका रिज़ल्ट दिखाऊंगी अगले दिन सुबह, तो अगले दिन सुबह आप देखेंगे कि ये काफ़ी ज़्यादा डार्क हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा काला हो जाता है और कलर भी काफ़ी ज़्यादा डार्क आता है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको चार से पाँच घंटे के बाद लगाना है या इसे रात भर छोड़ना है। तो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।